दोस्तो आज की अपनी पहली जो गौर्णमेंट जॉब है निकल के आई है RSMSSB डिपार्टमेंट की तरफ से महिलाओं के लिए ये भरती बरदान है, महिला कारिकर्ता के पदो पर भरतीयों के नोटिफिकेशन है अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 6 विकेंसी के लिंक मिलेंगे इसके अलाबा गूगल पे जाके www.nokrecover.type करेंगे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी देखें अभी नोटिफिकेशन के अंदर डेट्स के बारे में जानकारी नहीं है लेकिन इतना जरूर है कि आपकी 20 जनवरी के आसपास आवेदन सुरू होंगे जो की पूरे एक महिने चलेंगे यानिकी फरवरी के मन तक इसके बाद अप्लीकेशन फीस की बात करें बिल्कुल फरी रहेगा चूकि महिलाओं को हर जगे छोट मिलती है महिलाओं की विकेंसी है और यहाँ पे अप्लीकेशन फीस के अंदर भी वहारी डिसकाउंट आपको मिलेगा एज लिमिट की बात करें तो 18 से लेकर 45 साल की कोई भी महिला केंडिडेट इन पदों के लिए आवेधन करेंगी इसके बात वाली जो 5 विकेंसी उसके लिए पुरुस केंडिडेट भी आवेधन करेंगे यहाँ पे देखें 9,890 पदों पर ये भरतियां हैं तीन तरह की पो बिसर यानी सामुदाइक स्वास्त अधिकारी के पदों पर तीन तरह की पोश्टे हैं जहाँ पे 10-12 पास आवेधन करेंगे साथ में ग्रेजुएशन पास वाले कंडिडेट भी आवेधन कर पाएंगे ये ओल इंडे लेबल की जॉब मिलेंगी इनके लिए फी मेल्स अपल कर सकते हैं अगर ये अच्छे वेकेंसी नहीं पसंद आती हैं तो आज के दिन की सभी सरकारी नोकरियों को एड किया गया है अपने अपने क्वालिपीकेशन के अधार पे क्लिक करके आप लोग इसकी भी जानकारी को देख सकते हैं 20 से लेकर 70,000 रुपए की सेलरी आपको द आपको तीन पोस्ट के लिए तीन अलग अलग नोटिफिकेशन प्रोवाइड कराए गए हैं डाउनलोड नोटिफिकेशन फर्स्ट यहां पे क्लिक करेंगे सेकेंड के लिए यहां पे और थर्ड के लिए यहां पे मैंने नंबर वाइस जो तीनों विकेंसी बताई हैं तीन आई हुई है इसके अंदर डेट्स वगेरा आ चुकी है जहां पे आपको 11 जन्वरी से 30 जन्वरी 2024 तक आभीदन करने का मोका मिलने वाला है अप्लीकेशन फीस की बात करें जर्नल OBC EWS के लिए 250 और S.C.H.T. पी-च केंडिडेट के लिए 125 रुपए का रखा गया है यहीं पे हम एज के बारे में बात करें तो 18-42 साल का कोई भी केंडिडेट आभीदन करेगा इसके अलाबा यहां पे वेरियस नंबर और पोश्टे हैं जहां पे आपको तीन तरह की पोश्टे मिलेंगी पहली वेकेंसी रिसर्च आफिसर की दूसरी है फीमेल वाच एंड वाड रसीन की और थर्ड है प्यून की तीने को ले क्व crisp के लिए मास्टर डिगरी फीमेल वाच एंड वाड असीसर की लिए 10 पास या नी 10 पास और प्यून के लिए यानी चप्रासी के लिए कक्षा 8 पास हैं तो इसके लिए जो बेतन मिलेगा वो 16,900 प्यूण के लिए 19,900 यहाँ पे आपको मिल जाएगा second post के लिए और यहाँ पे आखरी में आपको जो post master degree के लिए वहाँ पे 44,900 की salary देखने को मिलेगी बात करें selection के बारे में written exam, document verification और medical के basis पे आप सभी का selection होगा इसके लिए भी application form और notification का लिंक यहाँ पे दिया गया है अब भी हम बात करते हैं आज के अपनी तीसरी job के बारे में लेकिन उससे पहले एक request है WhatsApp ग्रूप को जरूर जोइन करें ताकि daily basis पे update मिलती रहे और साथ ही साथ WhatsApp चैनल और टेलिग्राम गुरूप को भी जोईन करने यहाँ पे भी आपको updates मिलती है तीसरी अपनी job जो है FCI Food Corporation of India की तरफ से है www.noknikvart.com साइट को बिलकुल न भूलेगा कभी भी आपको latest job की update चैनल एडमेट कार्ड answer की यहीं पे आपको देखना है 10 January से लेकर 13-3 यानी 13 माज तक आपको आपीदन करने का मोका दिया गया है Application fees बिलकुल फ्री है निसुलक आपीदन करेंगे 18-35 साल का कोई भी candidate यहाँ पे आपीदन करेगा Various नूमर और पोश्टे हैं जहाँ पी आपको Stono Grapher के पदो पर भरतियों के notification देखने को मिलने वाले है 10-12 पास आउट है तो आप सभी इसके लिए आपीदन कर सकते हैं Who can apply कौन कौन आपीदन करेगा तो All India Level की जवाब है Male and Female दोनों के टिगरी के candidate इसके लिए आपीदन कर सकते हैं यहीं पे हम बात करें salary के बारे में 30,000 परमन तयानी की 30,000 रुपए की salary आपको यहाँ पर मिलेगी इसके बात बात करते हैं कि आपका यहाँ पे selection कैसे होगा तो इस frequency के लिए notification में साप साप mention किया गया किबल और किबल interview और document verification के आधार पे आपका selection होगा कैसे आप लोग आपीधन करेंगे तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आपीधन करने के process के बारे में जानकारी है इसके बात important link का section है जहाँ पे देख सकते हैं दो तरह के आपको link मिलेंगे अभी आपको doubt में बिल्कुल नहीं आना है एक link है हिंदी इस्टोनोगरापर पोश्ट के लिए और एक link है इंगलिस इस्टोनोगरापर पोश्ट के लिए तो जिसको इंगलिस में टाइपिंग आती है वो इंगलिस वाली पोश्ट के लिए अपलाई करेगा और जिसको हिंदी में आती है वो हिंदी वाली पोश्ट के लिए अपलाई कर सकता है अब भी हम बात करते हैं चौती गौवर्नमेंट जॉब के बारे में जो की कस्तूरवा गांधी बाली का विद्याला याने स्कूल की तरफ से आई हुई है डेट सोगेरा आ चुकी है कापी कम समय है आपीदन सुरू है 16 जनवरी 2024 आपीदन करने की आखरी डेट है अपली केसन फीस की बात करें बिल्कुल फ्री है चाहे आप किसी भी केटगरी के कैंडिडेट है आप लोग निसुल्क आपीदन कर सकते हैं एज के बारें बात करें तो 18 से 35 साल का कोई भी केंडिडेट इसके लिए आराम से आपीदन करेगा इसके बार वेरियस नमबरों विकिंसी है जहां पर आपको टीचर से आने की सिक्षक के पदों पर भरती के नोडिपिकेसन देखने को मिलेंगे 10-12 ग्रेजुएट वियर्ड वगेरा है जो के टीचर के इलिजबिल्टी है आप आवेदन करेंगे और इन्डे लेबल की जॉब यहां पर भी है और मेल एंड फी मेल दोनों को मोगा मिलेगा आवेदन करने का 15,840 रुपाय स्टार्टिंग की सेलरी फिक्स की गई है सेलेक्शन के बल और केबल इंटर्व्यू के अधार पर तो एक बार जरूर आप एदन करके ट्राइ करें डाकुमेंट वेदन करेंगे उसके बारे में जानकारी है और यहाँ पर आपको दो चीज़े मिलेंगी एक आप्लाइन अप्लीकेशन फोरम और एक यहाँ पर नोटिफिकेशन दोनों को लिए आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर आना है जिसका नाम है नोकरीखबर.com आज की अपनी पाचवी जो जॉब आई हुई है इसके लिए आप एलेजबल है 18 से 45 साल के कैंडिडेट आवीधन करेंगे 20 हजार के लगवक आपको सैलरी मिलेगी और केबल और केबल इंटर्विव के बेसिस पे आपका सेलेक्शन होगा एक जनवरी से एक फरवरी तक आपको आवीधन करने का मोका दिया गया है करते हैं आज की अपनी आपकरी जॉब अपडेट के बारे में जो की एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से निकल के आई हुई है स्कूल के अंदर प्यून की विकेंसिया है इसके लिए भी सौट नॉडिविकेशन है निउस्पेपर के माध्यम से जनवरी से फरवरी तक आपेदन करने का समय है अपली केशन फीस के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है ज्यादा ज्यादा अंजिजर्व केंडिडेट को देना पड़ेगा सौ रुपेब बागी किसी भी केटेगरी को एक भी रुपेदन करेंगे अटरा से चालिस साल वाले केंडिडेट आपेदन करेंगे और नमबर विकेंसी सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे अटरा अजार तीन सो अस्टी पदो पर भरतियों के नोटिपी किसन है जहाँ पे आपको प्यून की पोश्टे मिलेंगी पाचवी पास पहले कॉलिपी केसन था जिसको बढ़ा के अभी आठवी पास कर दिया गया है तो अगर आप लोग आठवी पास है तो आवेदन कर पाएंगे और इन्ने लेबल की जवब यहाँ पे पी है और साथ ही साथ डाकूमेंट वेडिपिकेसन की प्रोसस से कुजरना होगा अगर आप लोग सौट वेडिपिकेसन को डाउनलूट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आए और क्लिक एर की बटन पे क्लिक करें और इसको डाउनलूट करें उमीद करता हूँ सभी जॉब अपडेट के बारे में अच्छा सी जानकारी आपको मिल पाई होगी उमीद के साथ ये भी उमीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक भी करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद